हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज ये देखिए मूली है। मूली के मैं पत्तों को अच्छे से तोड़ दूँगी और इसके बाद मैं इसको हाथ से छील लूँगी। ये जितनी हाथ से छील जाती उतनी ठीक है, नहीं तो फिर मैं इसको नाइफ़ की मदद से इसको छील दूँगी अच्छे से। ये देखिए, अब क्या करेंगे, इसको मैं धो लूँगी अच्छे से। धोने के बाद ये जो पत्ते हैं इनको भी मैं धोऊँगी और साइड में मेरी सब्ज़ी बनने लग रही है, लेकिन मैं नाश्ते की तैयारी कर रही हूँ क्योंकि आज मैं नाश्ते बनाऊँगी मूली के पराठे और साथ साथ में सफ़ाई भी करना बेहद ज़रूरी है। और इसके बाद ये देखिए मूली के पत्तों को मैं अच्छे से धो लूँगी और इनका पानी अच्छे से निचोड़ लूँगी बिल्कुल। और ठंड है, पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है, क्या करें, काम भी करना बेहद ज़रूरी है। अब मैं क्या करूँगी, इसको घिया को अच्छे से घिस लूँगी। और मूली के पराठे तो हर किसी को बनाने आते हैं। और देखिए, और आज बोटिंग का है, आज बोटिंग हो रही है और तो एमसीडी के चुनाव की, तो उसमें देखते हैं कौन जीतता है, वो भी मैं साथ साथ सुन रही हूँ। और मैं फटाफट ये पराठे बना के तैयार कर दूँगी। मूली को देखो मैंने अच्छे से घिस लिया है। और दोस्तों ब्रेकफास्ट बनाने में टाइम तो लगता है, लेकिन थोड़ा तसल्ली से बनाएँगे तो ज़्यादा अच्छा बन के तैयार हो जाता है। अगर जल्दबाजी में खाने के चक्कर में रहोगे तो सिर्फ सुबह हमें चाय ही टाइम से मिल सकती है और ये टेस्टी ब्रेकफास्ट नहीं मिल सकता, तो इसलिए हमें तसल्ली से नाश्ता बनाने की ज़रूरत है। नहीं तो आप सुबह उठ के ही सब लोगों लोग उठ के ही चाय पीते हैं, लेकिन वो सुबह सुबह चाय नहीं पीनी चाहिए। ठीक है जी, चाय के साथ कुछ और लें। और मैं तो ये मूली का पराठा लूँगी, खाली चाय मैं कभी नहीं पीती हूँ। और इसके लिए थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी और साथ साथ मैं और भी काम करती जा रही हूँ, क्योंकि साथ में सब्ज़ी है, आटा भी लगाना है और ये आप लोगों को ये वीडियो भी दिखानी है मूली के पराठे कैसे बनते हैं। और सारी मूली मैंने घिस ली, पानी निचोड़ लिया था उसका। अभी मूली के पत्ते हैं, इनको भी मैं अच्छे से में काट लूँगी। और खाली मूली के पराठों की आपने अगर कभी पराठे खाए हो तो देखो जी कितने टेस्टी बनते हैं, आप लोगों ने खाए होंगे तो, नहीं खाए तो आप मेरे चैनल पे जाके देखिए, मैंने बहुत अच्छे से पराठे बना के दिखाए हुए हैं मूली के पत्तों के। अब इसमें दो तीन ही हरी मिर्च काट लेंगे। दोस्तों आराम तो ठंड में कहाँ मिलता है, लेकिन आराम करेंगे या फिर खाना ही बना लेंगे, यही हो सकता है।
पर कोई बात नहीं, अगर मैं खाना बनाऊँगी फिर तभी तो मैं आराम से बैठ के खाऊँगी इसे। उसमें थोड़े बेसिक मसाले ऐड करेंगे और अजवाइन ज़रूर डालें किसी भी सब्ज़ी में, किसी भी पराठा कोई भी बना रहे हो तो अजवाइन डालना, अजवाइन और हींग तो ज़रूर डालना है क्योंकि ये हमारे खाना पचाने में हेल्प करते हैं। तो इसलिए ये मैंने कर लिया अच्छे से मिक्स। मिक्स करने के बाद चलो अब आटे को चेक करेंगे। ये देखिए आटा मैंने पहले लगाया था, लेकिन इसमें दो चार मुक्की और मार दूँगी मैं। और ये आटा मैंने ठंडे पानी से ही गूंदा है। कुछ लोग बोलते हैं सर्दियों में गर्म पानी से आटा गूंदो, नहीं, ठंडे पानी में ही आटा गूंदना बहुत ज़्यादा सही रहता है। और उसके बाद मैं बना दूँगी पराठे, ये देखिए। और मैं ज़्यादा मोटे पराठे नहीं बनाऊँगी, मैं बनाऊँगी पतले पराठे। ये देखिए, रोटी बेली है, उस पर लगा लिया है तेल। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी नमक, आपको बाद में ही ऐड करना है। ये मैं गलती हो गई मुझसे, मैंने पहले नहीं बताया आप लोगों को। जब भी आप पराठे बनाएं उसी टाइम आपने नमक डालना मूली में, नहीं तो पहले डालोगे तो मूली में पानी पानी हो जाएगा। इसको कर लिया है मिक्स। अब मैं इसको स्टफिंग को भर दूँगी पराठे में। ये रोटी में भर के अब पराठा बना के तैयार कर लेंगे। और गलतियाँ बीच बीच में हो जाती है बोलने में, तो उसका मजाक ना उड़ाया जाए और ना ही कोई कमेंट किया जाए इस बारे में कि मैडम आप कैसे बोल देते हो, गलत सलत बोल देते हो। उससे कोई बात नहीं, इंसान ही है, गलती हर इंसान से होती है। तो उसके लिए मैं कोई गाली गलौज तो कर नहीं रही हूँ आप लोगों से। गलती हो जाती है मुझसे, ज़बान फिसल जाती है क्योंकि वीडियो बनाते वक्त थोड़ा सा आवाज़ ऊँची नीची हो जाती है। उसके बाद मैंने तवा गरम किया हुआ था, उसके ऊपर मैंने लगा दिया है पराठा डाल के पलट के उस पर लगा दिया है तेल। आप चाहे तो इसे घी में भी बना सकते हो, मक्खन में भी बना सकते हो। और उसको उलट पलट के सेक लेना। कलर देखो कितना अच्छा आ गया पराठे का। दोस्तों वीडियो पसंद आते तो लाइक ज़रूर किया करो। ये मेरा व्लॉग बनाने में बड़ा टाइम लगता है मुझे। धन्यवाद दोस्तों, गुड नाइट, टेक केयर।